मानो जाती हमेशा से जरूरत से ज़्यादा बड़ी दिखने वाली चीजों से हमेशा प्रभावित रही है चाहे वो प्रकृती हो या फिर इंसान द्वारा बनाई गई हमें अक्सर वो चीज अपनी ओर खीचती है जिनके सामने हम अपने आपको काफी छोटा महसूस करते है तो चलिए नजर डालते हैं दुनिया की आज तक के सबसे बड़ी चीजों के बारे में जिसके बारे में ठीक से लोग जानते तक नहीं है दुनिया की सबसे बड़ी मोटर साइकल रेजियो डिजाइन एक्स एक्स एल चौपर आज तक बनाई गई दुनिया की सबसे बड़ी मोटर साइकल है ये किसे भी मोटर साइकल की कर रही चलती है जो सच में मोटर साइकल ही है ये करीब 32 फिट लंबी है और करीब 15.05 फिट उची है जिसमें 5000 cc 5.07 लीटर V8 Seulate 280 HP का इंजन लगा हुआ है इस सांदार जाइंट जैसे दिखने वाली मोटर साइकल को फैवियोज डिजाइन टीम के 25 लोगों ने मिलकर डिजाइन किया था जिसमें उने 7 महिने का समय लगा जिसमें उन्होंने बड़े टैक्टर में लगने वाले पहियों का यूस किया था इसकी टॉप बात ये है कि इसकी स्पीड 105 किलोमेटर प्रतिगंटा तक जा सकती है बड़ फ्रेंट्स ऐसा लगता नहीं है कि इसे कोई इतनी तेज भगाने की हिम्मत भी करेगा आज तक पाए गए सबसे लंबे आदमी का नाम रॉबर्ट पैशनिंग वैल्डो था रॉबर्ट एक अमेरिकन थे जिनका जनमा 1918 में हुआ था इनकी लंबाई 9 फिट थी जो आज तक रिकॉर्ट की गए किसी भी इंसान से सबसे ज़्यादा उचाई है इनका वज़न 200 खीलो के आसपास था सिर्फ 8 साल की उम्र में ही वो अपने पिता से ज़्यादा लंबे हो चुके थे जबकि उनके पिता की खुद की हाइट 5 फिट 11 इंच थी स्कूल में उनके लिए स्पेशल कॉर्सी और मेज बनवानी पड़ी क्योंकि वो नॉर्मल कॉर्सी में आही नहीं पाते थे रोबर्ट की लंबाई बनने की एक वज़ह मेडिकल कंडिशन थी जिसे जाइगेटिस में कहते हैं और इस मेडिकल डिसॉर्डर के चलते रोबर्ट की महज 22 साल की उम्र में निधन हो गया वहीं सुल्तान कॉजन दुनिया के सबसे लंबे जीवित इंसान है जिनकी हाइट 8 फिट 3 इंच है उस तो इस तस्वीर को देखने पर ऐसा लगता है कि जैसे ये किसी समुद्र का किनारा है या फिर कोई नदी है पर असल में ये चीले देश में सेन रिजोर्ट में बना एक आउटडोर स्वीमिंग पूल है लेकिन इसकी साइस के बारे में जब जाना गया तो इसने सब के होस उड़ा दिये ये स्वीमिंग पूल 20 एकर में फैला हुआ है और इसकी लंबाई 3,324 फीट की है वहीं दुनिया का दुसरे नंबर का स्वीमिंग पूल जो मौरसको में है जिसकी लंबाई सिर्फ 489 है इसकी सबसे गहरी जगह 115 फीट है जो खूद ही एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है इस पूल में 66 मिलियन गैलन पानी समा सकता है और इसको बनाने में 1 मिलियन का खर्चा आया यानि इंडियन करशी में 6,627 करोड रुपिये इसको बनाने में 5 साल का समय लगा था और इसको हर साल मैंटेंड रखने के लिए 2 मिलियन डॉलर तकाता है व्यक्यूम चेंबर को इसले बनाए जाता है ताकि अंतरिक्षे में हालात कैसे होते हैं उसे artificial बना कर समझा जा सके जैसे कि मैटर ग्रैविटी की नहोने पर कैसी प्रतिक्रिया करता है और दोस्तों अंतरिक्षी यातिरियों के लिए बनाए गए स्पेस शूट इस जगह पर टेस्ट किये जाते है पर ये एक ऐसा चेमबर है जो इतना बड़ा है कि पुरे स्पेस क्राफ्ट को इसके अंदर बनाई गई नकली स्पेस कंडिशन को रख कर टेस्ट किया जा सकता है ये प्लम ग्रोक स्टेशन की नाम से जाना जाता है ये चेमबर 122 फीट लंबा है और ये 9604 स्पेर फीट पर बना हुआ है इसके अंदर एक स्पेस क्राफ्ट आराम से समा सकता है और दोस्तो इस चेमबर को फॉलिवुट की मूवी एवेंजर मूवी में भी दिखाया गया है ये फोटो एंटोनोफ एंग 225 की है जिससे एमरिया भी कहते है ये एक युक्रेनियम हवाई जहाज है जिसने एक रशियन स्पेस शेटल को अपनी पीट पर बैठा रखा है ये दुनिया का सबसे बड़ा हवाई जहाज है जो न सिर्फ हजारों टन माल को ढो सकता है बलकि एक खुद दूसरे हवाई जहाजों और भारी भरकम गाडियों को आसानी से इधर से उधर ले जा सकता है इसे साल 1988 में बनाय गया था जो उस समय से लेकर आज तक का सबसे बड़ा हवाई जहाज है दुनिया में इसका यही एक मात्र मॉडल है सोवीत यूनियन के ढह जाने के बाद इससे 7 साल तक काम नहीं लिया गया पर हवा में उड़ने वाले इस जाइंट को 2001 में फिर से काम में वापस लाया जाने लगा यह हवाई जहाज इतना बड़ा है कि अमेरिका के एक बोईंग 737 को इसकी कारगो वाली जगह के अंदर रख कर इसे आसानी से उड़ाया जा सकता है इसकी लंबाई 275 फीट है और दोनों पंखों को मिला कर उसकी चोड़ाई 29 फीट तक हो जाती है इसकी उचाई 59 फीट है जो एक फुटबॉल फिल्ड की बराबर है यह प्लेन 6,440 अजा ग्राम तक की भारी सामान को लेकर उर सकता है गिनेज बुक औप रिकॉर्ड ने ट्रक बेलाज 75710 को दुनिया का सबसे बड़ा डबल एक्सल डंपर ट्रक की रूप में दर्स किया है यह साड़े 400 मिट्रिक टन से जादा सामान ट्रांसपोर्ट करने की क्यापैबिलीटी रखता है दोस्तों बता दो कि यह पूरी तरह से इंधन और साथ लोड़ेट एयरबस A320 से 200 विमानों की बराबर है और ट्रक सीमेन से 1200 किलोवाट की चार इलेक्रिक मोटरों द्वारत संचालित की जाती है इस प्रोसेस में 16 सिलेंडर वाले दो डिजल इंजन का यूस किया जाता है जिसमें से प्रत्यक लगभग 1700 किलोवाट की उत्पादन के साथ होता है साथ में ये उर्जा भी देता है जो इन बड़े टायरों को आगे बढ़ने के लिए इलेक्रिसिटी ड्राइब प्रदान करता है इसका टेस्ट बेलारूस में 22 जन्वरी 2014 को किया गया था दुनिया की सबसे उच्छी इमारत दुबई की बुर्ज खलिफा को कोई ऐसा नहीं होगा जो नहीं जानता होगा जिसके उचाई 2732 फीट है और 33 लाख स्क्वेर फीट का एरिया कवर अप करती है इस अतिवी साल इमारत का निर्मान 2004 में सुरू हुआ था और इस बिल्डिंग को सबके लिए ऑफिशली 2010 में खोल दिया गया था इस बिल्डिंग में 57 लिफ्ट है और इसमें 163 मंजीले है और दोस्तो इस बिल्डिंग को बनाने में 1.5 बिलियन का खर्चा आया था यानि लगभग 30 करोड रुपिये इसके बाद सबसे बड़ी बिल्डिंग वॉल्योम या छेत्रफिल की रूप में देखी जाए तो वो है बिल्डिंग एवर्वेल फैक्ट्री जो वॉसिंग्टन में है ये जगह 1.333.000 स्क्वेर फीट में बनी हुई है दोस्तों दुनिया की सबसे बड़ी चलती फिरती मसीन का नाम है बैगर 293 ये बकेट वेल एक्स्ट्वेटर है जो जमीन में खुदाई करने के लिए इस्तिमाल की जाती है इससे 1995 में जर्मन में बनाया गया था ये 314 फीट उची है और 238 फीट लंबी है ये मसीन हर दिन 8.5 मिलियन क्वीविक मीटर चल सकती है और इसको सिर्फ 5 लोग ऑपरेट कर सकते है इस तरह कि कई और बड़ी बैगर मसीन को जर्मन में यूस किया गया है पर इन में सबसे ब बड़ी चलती-फिरती मसीने हैं इसका वजन एक लाग ब्याली सजार टन है इसमें ड्राइविंग सीट नहीं है अगर ड्राइवर द्वारा चलाई जाने वाली मसीन की बात करें तो वो नासा की स्पेस शटल और सैटन वीस क्लेवर ट्रांसपोर्टर है जो स्पेस क्राफ् जो 9 देशों के हिस्से को कवर करता है इसमें से 60 प्रतिशत जंगल की जमीन ब्राजिल में है 13 प्रतिशत टेरू में 10 प्रतिशत कोलंबिया में और इसके छोटे-छोटे छेत्र और कई हिस्सों में आते हैं दुनिया की सबसे बड़ी जगह होने के अलावा ये सबसे कोदे और अलग-अलग जानवर भी पाए जाते हैं जिसमें अंदाजे की मुताबिक 45 करोड़ पेड़ है हाला कि इतने बड़े जंगल में दुनिया में पाए जाने वाले सबसे बड़े जानवर नहीं रहते हैं उसके लिए हमें समुद्र की तरफ या सहारा डिजर्ट के सा सबसे बड़ा एफ्रिकन ब्रूस एलेफेंट होता है जो एवरेज 10 से 11 फीट उचा होता है इसका वज़न एक टन होता है दुनिया का सबसे बड़ा हाती 1956 में आवला देश में पाया गया था जो 13 फीट उचा था और उसका वज़न 1100 केजी के आसपास था तो कुछ समझे अगर समझे हो तो इस वीडियो को अपने सभी बुद्धी जीवी दोस्तों के साथ सेर किये भीना मत जाना खेर कोई सिकायत या सजेशन हो तो कमेंट्स वक्स खुला पड़ा है मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे कमाल के फैक्ट्स के साथ त कुछ रहे और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद